गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? तो आज कैपेसिटर का लेक्चर फोर है। हालांकि मैं इसको लेक्चर फोर के हिसाब से नहीं चल रहा, मैं dielectric की बात कर रहा हूं। Dielectric बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा कि dielectric के ऊपर based questions JEE mains, JEE advance दोनों में लगातार देखे जाते हैं, है ना। तो स्टूडेंट्स एक बार लोग आ चुके हैं, सेशन लाइक करिए और उसके बाद within twenty seconds I am going to start my class और आप देखेंगे कि आज कितनी बेहतरीन और ये तरह के क्वेश्चंस अगर आप प्रैक्टिस करके जाते हैं तो डेफिनेटली आपको एडवांस और JEE Mains दोनों के पेपर में बहुत सहूलियत महसूस होने वाली है। Dielectric का कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपल है, बहुत थोड़ी सी बातें हैं। आप, मैं अगर काउंट करना चाहूं तो one two three and four, total four, only four concepts are there. और इन कॉन्सेप्ट्स के बारे में अगर हम एक बार गो थ्रू हो जाते हैं इन कॉन्सेप्ट्स के साथ, अगर हम थोड़ा सा समझदारी दिखाते हैं तो फिर कोई भी ऐसा सवाल आ नहीं सकता जो आप क्रैक ना कर पाए। बच्चों बहुत इजी हेडिंग है ये dielectric. मुझे समझ में नहीं आता कि फिर भी स्टूडेंट्स इसमें क्यों मिस्टेक करते हैं। ठीक है बच्चों, लाइक और शेयर कर दीजिए सेशन को, तुरंत स्टार्ट करने वाले हैं। जो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पर कनेक्टेड हैं या दूसरे ग्रुप्स पर हैं जहां पर ऐसे स्टूडेंट्स हैं आपके फ्रेंड्स जो कैपेसिटर को लेकर के काफी चिंतित रहते हैं, मेरे को टेलीग्राम चैनल पे कई बार ऐसे मैसेजेस आए कि सर कैपेसिटर में dielectric वाले पोर्शन पे थोड़ा सा एक बार फोकस करवा दीजिएगा, हमको थोड़ी सी प्रैक्टिस करा दीजिएगा न्यूमेरिकल की। तो इसलिए मैंने ये dielectric का सेशन आज तैयार किया है आप लोगों के लिए बच्चों। और बहुत ईजी हेडिंग है ये dielectric, बहुत ईजी है। कैपेसिटर में लेक्चर वन, लेक्चर टू, लेक्चर थ्री हम लोगों ने कंप्लीट किया और उन तीनों लेक्चर्स में आपने देखा कि dielectric और आरसी सर्किट इन दोनों हेडिंग्स के अलावा जितनी भी कैपेसिटर की बातें थी वो सारी बातें बिल्कुल क्लियर हो गई आपकी। बहुत सारे हम लोगों ने न्यूमेरिकल्स उन पर बेस्ड डिस्कस किए, लेकिन JEE Mains और एडवांस में ऐसा देखा, देखा गया है कि अल्टरनेट ईयर्स में dielectric और आरसी सर्किट पर बेस्ड क्वेश्चन भी आया करते। तो बेटा इसको छोड़ करके हमें नहीं जाना है, डेफिनेटली इसको भी हमें करना है, उसी तरीके से करना है। ओके, देखा जाए जरा कौन से बच्चे आ चुके हैं। अंशुमान, अमित, चक्रधर, गिरीश चक्रधर, ओके, मयंक, बहुत बढ़िया, good afternoon all of you, good afternoon. और मैं स्टार्ट करने वाला हूं और पहला सवाल जैसा कि मैं हमेशा करता हूं कि फर्स्ट क्वेश्चन मैं इतना इजी लेता हूं कि सारे स्टूडेंट्स बड़े आराम से फर्स्ट क्वेश्चन को करेक्टली सॉल्व कर पाए। आइए देखा जाए जरा कौन से लोग हैं जो इस क्वेश्चन को सही करने वाले हैं। देखा जाए कौन से लोग हैं जो इस क्वेश्चन को करेक्ट करने वाले हैं। एक बार बच्चों क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले सेशन को लाइक और शेयर डेफिनेटली कर दीजिए ताकि हम लोग स्टार्ट कर पाए इसको। ओके ओके ओके, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक बार dielectric के बारे में आपको जरा सी इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, बहुत छोटी सी बात बता रहा हूं, और वो बात यह है बच्चों कि इंसुलेटिंग मटेरियल्स जिनके मॉलिक्यूल्स में पोलराइजेशन पॉसिबल होता है, ऐसे इंसुलेटर को हम लोग कहते हैं dielectric. फिर से सुन लीजिए, ध्यान से सुन लीजिए, ऐसे इंसुलेटर्स जिनके मॉलिक्यूल्स का पोलराइजेशन पॉसिबल है in presence of any electric field या कहो in presence of any other charge, किसी भी चार्ज की प्रेजेंस में अगर मॉलिक्यूल्स पोलराइज हो जा रहे हैं तो ऐसे इंसुलेटर्स को हम dielectric कहते हैं। अब सवाल ये उठता है कि भाई एक्चुअल में dielectric का यूज हो कैसे रहा है, dielectric का यूज कैसे हो रहा है, क्या करना है, कैसे यूज करना है dielectric का। तो dielectric का यूज करना बेटा बहुत बहुत यूजफुल चीज है ये, और क्यों ऐसा है मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से देखिए। जब हम लोग dielectric का यूज करते हैं तो capacitor, you know capacitor is definitely an energy storing device. Dielectric का यूज करने से हम ज्यादा energy स्टोर कर पाते हैं capacitors, but there is a condition. अगर आपने एक कैपेसिटर को सेल के साथ कनेक्ट किया और उसमें dielectric फिलअप कर दिया तो आप ज्यादा energy स्टोर कर सकते हैं, बट dielectric भरने से पहले अगर आपने सेल को डिस्कनेक्ट कर दिया और dielectric इंसर्ट किया तो आपकी स्टोर्ड energy कम हो जाएगी। ये क्या बात बताई मैंने, क्या ये बात आप समझ पा रहे हैं? नहीं समझ पा रहे? बहुत अच्छा। आज के लेक्चर में आगे मैं इस बात को ओपन करने वाला हूं और बने रहिए, देखते रहिए, एक एक बात को समझने की तरह से कोशिश करिए। बहुत सारे लोग आ गए, Vikas Yadav hello, Prince sorry, Priyanshi Mishra, okay okay okay, अच्छा मेरा सेकंड लेक्चर देख रहे थे इसलिए लेट हो गई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आइए, ये बिल्कुल सेपरेट है उससे। कैपेसिटर की बेसिक्स, कैपेसिटर के जो बेसिक्स हैं वो आपको डेफिनेटली क्लियर हो चुके हैं, मुझे समझ में आ गई है ये बात। और अब बारी आई है कि हम dielectric के बारे में कुछ स्टडी, dielectric के बारे में स्टडी करने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन में लेके आया आपके सामने, और जरा इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और सॉल्व करने की कोशिश करिए, कुछ मुश्किल नहीं है। ये मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि आप इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व कर लेंगे। मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि इस क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व कर लेंगे, मेरे को इसको क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की रिक्वायरमेंट शायद नहीं पड़ने वाली। देखते हैं क्या होता है, है ना, देखा जाए क्या होता है। तो बच्चों पेन पेपर आप लेके बैठे होंगे, हमेशा मैं आपको बताता हूं जब भी आप मेरी क्लास करने बैठे, जब भी मेरी क्लास करने बैठे तो सत्यनारायण की भगवान की जो कथा होती है ना, उसके हिसाब से नहीं बैठना है, आपको बैठना है पेन पेपर लेकर के, और जो क्वेश्चन सामने आए उस क्वेश्चन को ट्राई करना है।
गलत हो या सही हो, this is but of secondary importance. The most important thing is कि you are trying each and every question which I am giving. Okay, तो अगर आप हर क्वेश्चन को ट्राई करते हैं तो ये लर्निंग का पहला स्टेप है कि यू आर ट्राइंग। दूसरे स्टेप में हम लोग ये देखते हैं कि जो आपने ट्राई किया तो रिजल्ट सही आया या गलत आया। तो अगर रिजल्ट सही आया तो be happy and move to the next question, और गलत अगर आया तो आपको ये सोचना होता है कि भाई कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट के एप्लीकेशन में आपने मिस्टेक की है, वो चैट बॉक्स पे लिख करके अपने मेंटोर से, अपने फैकल्टी मेंबर से आपको पूछना है, और मैं यहाँ खड़ा हूँ आपकी सपोर्ट में, और मैं डेफिनेटली आपको बताऊँगा कि आपने क्या मिस्टेक की है और इस क्या लॉजिक रहा, क्या आपने बात गलत सोच ली और सही बात। बच्चों बात समझ में आई क्या? ठीक है, चलो मैं थोड़ी देर के लिए, एक मिनट के लिए बोलना बंद कर रहा हूँ, और सिर्फ इसलिए कि आप डिस्टर्ब ना हो, आप क्वेश्चन को ट्राई कर पाए, आप सही आंसर तक पहुँच पाए। आपने अगर इस क्वेश्चन को सही सॉल्व कर लिया तो बेटा बिल्कुल मजा आ जाएगा, और I will move to the next question. आप इस क्वेश्चन को किस तरह से अटेम्प्ट करते हैं, सही करते हैं या गलत करते हैं, इस पे डिपेंड करता है ना, इस बात पे डिपेंड करता है कि हम आगे क्या किस तरह से चीजों को हैंडल करने वाले हैं। तो मेरे आगे के लेक्चर आपके ऊपर डिपेंड करते हैं, आज का मेरा आगे का लेक्चर आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप इसको ट्राई करिए। देखिए बहुत सारे बच्चों ने आंसर कर दिया है। प्रियांशी मिश्रा का आंसर आ गया 4 volt, very good. Shashank, Shashank Desai answer आया C, that is also 4 volt, very good very good very good. Anjesh Kumar, कोई बात नहीं बेटा, कुछ ज्यादा लेट नहीं हुए, अभी अभी जस्ट पहला क्वेश्चन ही सामने दिखाई दे रहा है। अंजेश कुमार, विकास यादव सी, के एम सिंह मस्त, ओके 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 बेटा, बहुत खुश रहिए, जिंदगी में आगे बढ़ते रहिए, बहुत बढ़िया। मिर्ची का तड़का, ये तो बहुत दिनों बाद आया भाई तड़का, है ना, तो इतने दिन कहाँ तड़का लगा रहे थे भाई, आज दर्शन हुए आपके, बहुत बढ़िया। मयंक सिंह वन बाई टू आपने आंसर लिखा, एक बार जरा अपनी कॉपी को ध्यान से देखिए। मैंने आपको हमेशा बोला है कि हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी है कि यहाँ से जब हम स्क्रीन पे बहुत जोर से बहुत ध्यान से देखते हैं तो आपकी कॉपी दिखाई देती है। तो आपकी कॉपी में क्या मिस्टेक है मैं बता रहा हूं मयंक, आप अपनी कॉपी को जरा ध्यान से देखिए। क्या आपने ये सोच लिया कि कैपेसिटर को चार्ज करने के बाद बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दिया गया? ना, ऐसा तो क्वेश्चन में नहीं लिखा है, पर मयंक आपने यही सोच करके काम किया, इसलिए आंसर आपका वन बाई टू आ रहा है, otherwise 4 volt is the answer. If a plate of dielectric constant 8 is inserted into it, then potential difference on the condenser will be. अब ध्यान से देखो, इसमें क्या कहीं ऐसा लिखा है कि कोई डिस्कनेक्शन किया जा रहा है? कोई डिस्कनेक्शन नहीं हो रहा है। तो अगर कोई डिस्कनेक्शन नहीं हो रहा है तो सेल कनेक्टेड है।
देखिए जरा ध्यान से, एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं इस बात को, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं। मैं क्या कह रहा हूं, अगर ये कैपेसिटर है और इस कैपेसिटर को एक सेल के अक्रॉस ऐसा कनेक्ट किया, ध्यान से देखो, सेल का ईएमएफ कहता है क्वेश्चन 4 वोल्ट है, तो अगर 4 वोल्ट का ईएमएफ है तो ये कैपेसिटर के इन दोनों प्लेट्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा बच्चों, 4 वोल्ट ही होगा। अगर इसमें कोई dielectric डाला जाए या ना डाला जाए, ये मेटल प्लेट इसके पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, नेगेटिव टर्मिनल से ये वाली प्लेट कनेक्टेड है, तो दोनों के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 4 वोल्ट ही रहने वाला है। तो अगर आपने इसके अंदर कोई dielectric इंसर्ट कर दिया, dielectric कांस्टेंट चाहे कुछ भी हो, then also the potential difference between the plates 4 volt. तो करेक्ट आंसर इज, आइए देखा जाए भाई करेक्ट आंसर क्या है, C, that is 4 volt, fine. और बहुत सारे लोगों का सही है ये, बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे लोगों का सही, बहुत अच्छी बात है, है ना। आपने dielectric का बेसिक तो समझा हुआ, चलो अगर बेसिक समझा हुआ है तो क्या आप बता सकते हैं कि जो मयंक ने ट्राई किया क्वेश्चन, मयंक ने क्या ट्राई किया, मयंक ने बोला कि भाई दोनों प्लेट के अक्रॉस ये सेल लगाया और सेल डिस्कनेक्ट कर दिया और तब dielectric डाला गया, तो आंसर क्यों चेंज हो रहा है, ऐसा मयंक सोच रहा है। इस समय मयंक ये बात सोच रहा है। तो क्या ये बात हम सबको सोचनी चाहिए? अगर सोचनी चाहिए तो आइए सोचा जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो मेरा है वो वही बात है जो मयंक सोच रहे हैं। तो आइए देखिए जरा इस नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से। In the above problem, above मतलब इसके अबव बेटा, बोर्ड के अबव, तो अबव मतलब क्या कह रहा है, पिछली स्लाइड की जो प्रॉब्लम है उसके कंटेक्स्ट में बात चल रही है। तो in the above problem if battery is disconnected before inserting the dielectric then potential difference will be. अब क्या कहता है क्वेश्चन बच्चों, मेरे ख्याल से आपने बात पकड़ ली होगी। पिछले वाले क्वेश्चन में dielectric इंसर्ट करते समय बैटरी वाज नॉट डिस्कनेक्टेड, पर इस सवाल में क्या किया गया, इस सवाल में जब dielectric इंसर्ट किया जा रहा है उसके ठीक पहले बैटरी इज ऑलरेडी डिस्कनेक्टेड। अब मैं चाहता हूं कि आप ये बात समझ लें, अगर ये प्लेट्स हैं ये अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 4 वोल्ट का है, कितना है बेटा, 4 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस के अक्रॉस है पहले से, 4 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस है। This is positive plate and this is negative. Now what is done, हमने क्या किया यहां पर एक dielectric डाल दिया जिसका dielectric कांस्टेंट मान लो के है। वैसे क्वेश्चन में कितना दिया था, 8 दिया था। अब सोच करके बताओ, यहां से यहां दोनों डायग्राम को ध्यान से देखो बेटा, समझने की कोशिश करो, बहुत सिंपल बात है। जब यहां से हम यहां गए तो क्या नहीं बदला, तो बैटरी डिस्कनेक्ट कर दी गई, इसका मतलब इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा हमें नहीं पता। अगर बैटरी कनेक्टेड रहती तो पोटेंशियल डिफरेंस 4 वोल्ट मेंटेन रहता, इसका मतलब है now we are not sure कि पोटेंशियल डिफरेंस इसके अक्रॉस सेम रहेगा, but we are definitely sure of that if charge on this is plus Q and charge on this minus Q, here also charge on this plate will be plus Q and charge on this minus Q. Why? Because conservation of charge in an isolated system.
देसाई साहब ने आंसर भी मार्क कर दिया, हम लोग अभी बातचीत ही कर रहे हैं। वेरी गुड बेटा। तो चार्ज नहीं बदलेगा। फॉर्मूला हमारे पास जो होता है that is Q equal to C, और Q is constant का मतलब C into V, C और V का जो प्रोडक्ट है वो नहीं बदलेगा। आपको पता है अगर इसका कैपेसिटेंस C है तो इसका कैपेसिटेंस, तो इसके अक्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस V है, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या होना चाहिए, बाई एट होना चाहिए, तभी तो चार्ज की वैल्यू यहां पर और चार्ज की वैल्यू पर आपस। तो इसका मतलब potential difference V by eight हो जाएगा, और V की वैल्यू क्या है, फोर, तो फोर बाई एट का मतलब क्या आ गया, वन बाई टू वोल्ट। और बहुत सारे लोगों ने सही आंसर बताया है बेटा, ऐसा नहीं कि मैं ही बता रहा हूं आपको, बहुत सारे लोगों ने मार्क है। वेरी गुड बेटा, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। आपका आंसर बिल्कुल ओके। तो जो बच्चे आ गए, जो देख रहे हैं कॉन्टिन्यूअसली और पसंद कर रहे हैं इन क्वेश्चंस को, जिनको मजा आ रहा है, जो पेन पेपर लेकर के बैठे क्वेश्चन ट्राई करते हैं, आंसर सही या गलत कुछ भी निकालते हैं और उसके बाद सही करने पे खुश होते हैं, गलत करने पर मेरे बताए हुए कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं, अपनी गलती पकड़ते हैं और अपने आप से एक वादा करते हैं कि आगे हम ये गलती रिपीट नहीं करेंगे। वो लोग इस सेशन को लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड सर्किल में, बाकी टेलीग्राम ग्रुप्स पर, सोशल मीडिया पर, जहां पर भी आप दूसरे अपने फ्रेंड से कनेक्टेड हैं जिनको अपने साथ अपने इंजीनियरिंग कॉलेज में आप देखना चाहते हैं, उनके पास ये मैसेज भेजिए कि dielectric के जबरदस्त क्वेश्चन हम लोग प्रमोद कुमार के साथ डिस्कस कर रहे हैं और हमें बहुत मजा आ रहा है। तो आप उनके पास शेयर करेंगे तो वो बच्चे भी आ पाएंगे। और मैं देखना चाहता हूं कि भाई मेरे बच्चे और वो जो नए बच्चे आ रहे हैं उनमें ज्यादा अच्छा कौन परफॉर्म करके दिखा रहा है। तो फटाफट से इसको शेयर कर दीजिए बच्चों। And I am moving to the next question which answer A is correct. Coming to the, देखो सारे क्वेश्चन dielectric पर बेस्ड हैं। अब मैं देखना चाहता हूं क्या आप समझ पा रहे हैं ये क्वेश्चन क्या दिया हुआ है और कैसे इसको सॉल्व करना है, है ना। एक बार ट्राई करिए, बहुत अच्छे से ट्राई करिए इस क्वेश्चन को। सिंपल सवाल है, आप कर पाएंगे, डेफिनेटली आप कर पाएंगे। एक बार ट्राई करके देखिए। Okay Priyank, right, Priyanshi Mishra correct बात लिखी आपने, वेरी गुड। अच्छा एक बार सारे लोग बता दें क्या मेरी आवाज क्लियर आ रही है, क्या आप स्क्रीन को प्रॉपरली देख पा रहे हैं, क्या मेरी आवाज बिल्कुल क्लियर आ रही है, क्या आप स्क्रीन को प्रॉपरली देख पा रहे हैं? एक बार ऑडियो विजुअल पूरी तरह से ओके है या नहीं है, चैट पर लिख करके बताएं। एक बार सारे लोग लिखें, एक बार लिख करके बताइए क्या ऑडियो विजुअल क्लियर है या कुछ प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं। जरा सी भी प्रॉब्लम है तो आप चैट पे लिख सकते हैं।
कभी कभी दिक्कत। ओके ओके ओके, तो इसके लिए आप एक बार अपने डेस्कटॉप, लैपटॉप या मोबाइल रिफ्रेश कर लें एक बार, प्रॉब्लम आपकी खत्म हो जाएगी। आइए जरा चेक किया जाए। ओके ओके, ये कह रहे हैं हाउ इज गुहा गुवाहाटी, अच्छा कंप्यूटर साइंस गुवाहाटी का बहुत अच्छा है बेटा, बहुत अच्छा है। मेरा एक, अ, अभी तीन साल पहले मेरा एक स्टूडेंट वहां से पास आउट हुआ है iit गुवाहाटी से। ब्रांच उसकी कंप्यूटर साइंस नहीं थी, मेरे ख्याल से इलेक्ट्रॉनिक्स उसकी ब्रांच थी, लेकिन मेरी उससे दो तीन बार बीच में बात हो पाई जब वो वहां पढ़ रहा था और उसने बताया कि कंप्यूटर। तो बेटा आप, अ, गुहा-, iit गुवाहाटी के बारे में पूछ, मैं आपको बताऊं इट्स गुड ऑप्शन, पर इससे भी बहुत अच्छे लोकेशंस हैं जहां पर आप पहुंच सकते हैं। ऐसा तो नहीं है आपको वहीं जाना है और उसी ब्रांच में जाना है। आप iit दिल्ली ऑप्ट कर सकते हैं, आप iit ऑप्ट कर सकते हैं, ऑप्ट कर सकते हैं। तो इन ऑप्शंस को छोड़ करके आप गुवाहाटी पे क्यों जा रहे हैं? क्योंकि iit गुवाहाटी बहुत अच्छा इंस्टीट्यूशन है, इसमें नो डाउट बहुत अच्छा इंस्टीट्यूशन है, लेकिन फिर भी उसका जो रैंकिंग है वो दिल्ली, बॉम्बे, खड़गपुर, कानपुर, इन सब के बाद ही आता है, ठीक है ना। ओके, आइए इस क्वेश्चन को देखा जाए जरा, क्या कह रहा है। कह रहा है in the adjoining diagram, in the adjoining diagram two geometrically identical capacitors A and B. ध्यान से देख लो, दो कैपेसिटर ए और बी यहाँ डायग्राम में बने हुए, ये ज्योमेट्रिकली आइडेंटिकल हैं, इनमें कोई अंतर नहीं है। चलो आगे आगे, कनेक्टेड टू अ बैटरी दिखाई दे रहा है मुझे, air filled, air is filled between the plates of C one. कह रहा है इसका नाम सी वन और इसका सी टू रख दिया, थे आइडेंटिकल, इसमें बीच में एयर फिल कर दी गई and dielectric is filled between the plates of C two. कहता है दोनों शेप एंड साइज में आइडेंटिकल थे, मीडियम में अंतर कर दिया, क्या इसमें एयर डाल दिया, इसमें dielectric जिसका कांस्टेंट के है, आपको पता है के हमेशा वन से बड़ा होता है। देन कह रहा अब बताओ फाइनल चार्ज इस पे और इस पे किस पे ज्यादा होगा किस पे कम होगा। अरे यार ये तो बहुत ही आसान बहुत ही आसान, और आप लोगों का डेफिनेटली ये क्वेश्चन सही हो जाएगा। ए ऑप्शन लिखा है, बहुत सारे लोगों ने ए ऑप्शन लिखा है, नाम लेता हूं मैं, विनीत ए ऑप्शन, मिर्ची का तड़का ए ऑप्शन। देखो यूजफुल टॉक, यूजफुल टॉक आपने अपना नाम रखा है यूजफुल टॉक, लेकिन जो आप अभी टॉक कर रहे हैं that is not useful for you at this moment. हम फ्यूचर में बात करते रहेंगे, हम गुवाहाटी और iit दिल्ली, कानपुर, बॉम्बे, खड़गपुर सबको कंपेयर करेंगे बेटा, मैं यहीं रहूंगा, कहीं नहीं जा रहा, इन सब के बारे में बात हम लोग करेंगे, पर this is not right time. अभी आपको पढ़ाई पे ध्यान देना चाहिए। आपने एक क्वेश्चन पूछा था, मैंने डेफिनेटली बता दिया, और चलो दूसरा भी बता दे रहा हूं, पर इसके बाद आप ट्रैक से हटके क्वेश्चन ना पूछें तो होगा। डेफिनेटली कैंपस जो है वेदर के हिसाब से गुवाहाटी का आपको अच्छा मिलने वाला है बॉम्बे के कंपैरिजन में, पर एकेडमिकली अगर आप देखेंगे तो iit बॉम्बे इज डेफिनेटली।
ठीक है, चलो अब ये बात नहीं पूछोगे, अब आ जाओ इस क्वेश्चन पे, क्या करना है इसमें, तो देखो जरा ध्यान से, कर लिया बहुत लोगों ने, वेरी गुड। तो इसका कैपेसिटेंस अगर सी है, इसका कैपेसिटेंस अगर सी है, तो इसका कैपेसिटेंस क्या हो जाएगा, but the potential difference across this and potential difference across this will, तो हमारे पास जो इक्वेशन है अभी बताया मैंने, Q इक्वल टू सी, यही एक इक्वेशन बता रहा हूं आज। तो इसमें Q इक्वल टू सी में V सेम है, दोनों दोनों Capacitors के लिए V सेम है, और C की वैल्यू इसकी KC है और इसकी C है, तो अगर C की वैल्यू ज्यादा होगी तो Q ज्यादा होगा, C की वैल्यू कम होगी तो Q कम होगा। तो K अगर ग्रेटर देन वन होता है तो C2 के लिए C की वैल्यू ज्यादा है, तो बोलो भाई क्या होगा, Q2 जो है वो ज्यादा होगा, and that is option number A. और बहुत लोगों का सही है, मिर्ची का तड़का करेक्ट, प्रियांशी करेक्ट है ना, Ashutosh Dikshit A is correct, Anjesh A is correct, बहुत लोगों, बहुत लोगों का, बहुत लोगों का ये क्वेश्चन सही है। आई शुड पहले आंसर देख लिया बच्चा, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर। ये जेई में आया हुआ क्वेश्चन है, ईयर यहाँ पर मेंशन नहीं है, मेरे से मिस हो गया, और कोई बात नहीं, क्या करना है उसको। अच्छा यहाँ मेंशन है, इस तरफ लिखा हुआ, जेई 2008 का क्वेश्चन है ना। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्राई करके देखिए आप, और आसान सवाल है, कुछ मुश्किल नहीं है। अगर कुछ मुश्किल बात है तो मैं कर दूंगा। The level of liquid D by three suppose the liquid, चलो ये वाली बात जानते तो हो आप लोग, लेकिन फिर भी आप लोग कह सकते हो कि सर आरसी सर्किट तो आप नेक्स्ट क्लास में पढ़ाने वाले हैं, तो आज आपने आरसी सर्किट की बात कैसे कर ली। तो अगर आप ये बात कह रहे हो तो मैं आपको बता दूं, जो टाइम कांस्टेंट होता है वो आर इंटू बराबर होता है, टाइम कांस्टेंट बराबर होता है आर इंटू, तो आपको आर इंटू सी निकालना है। तो कुल मिला के आपको क्या निकालना है, C as a function of time. Let us try this question और देखते हैं कि ये क्वेश्चन सही होता है आपका कि गलत होता है। ये बेहतर सवाल है, अभी तक जो क्वेश्चंस मैंने कराए थे उनमें अभी तक ये सबसे बढ़िया सवाल है। आगे इससे बढ़िया क्वेश्चंस भी लेकर के आया हूं मैं, पर उस क्वेश्चन तक पहुंचने से पहले ये बैरियर है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा आपको, और सॉल्व करके करेक्ट रिजल्ट अगर आप देंगे बहुत अच्छा महसूस करूंगा मैं। Okay okay, try this question, question को ट्राई करिए और देखिए क्या होता है। इस क्वेश्चन को एक बार ट्राई करके देखिए बच्चों, फटाफट से ट्राई करिए। पेन पेपर आप लेके बैठे हैं, है ना, थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश किया करिए, थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश करिए। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, आप अगर पाए मेरी बात, आपसे ये, जैसे आपने क्वेश्चन देखा तो बाकी सारी बातें दिमाग से बिल्कुल आपको हटा देनी।
This is sort of meditation. आप जब बैठते हैं और एक पॉइंट पर ध्यान लगाते हैं तो आपको बाकी बातें सुनना ऑटोमेटिकली अगर बंद हो जाती है, इसका मतलब आपका कॉन्सेंट्रेशन है। अगर इसमें आप दिक्कत महसूस करते हैं तो मैं आपको बहुत आसान सा रास्ता बता रहा हूं। सुबह उठ करके पांच मिनट, बहुत ज्यादा टाइम, एक मिनट, एक मिनट एक जगह बैठिए, वो जगह कुछ भी हो सकती, बिल्कुल शांत होनी चाहिए, और किसी एक बात के बारे में सोचिए। वो एक बात क्या हो सकती है? हो सकता है आप पेन के बारे में सोचें, हो सकता है आप अपने फैमिली मेंबर के बारे में सोचें, हो सकता है आप अपने बारे में सोचें, किसी एक चीज, हो सकता है आप पेपर के बारे में सोच रहे हैं, iit लिखा हुआ है ना, ये जो लिखा है बस इसी के बारे में भी आप सोच सकते हैं, पेन के बारे में सोच सकते हैं, वो मन करता है, पान के बारे में सोच। तो बस रोज एक मिनट ये काम करने की प्रैक्टिस करिए और देखिए किस तरह से आपकी आपका फोकस इंप्रूव होता है। टेस्टेड ओके मेथड है बेटा, आप करके देखेंगे तो आपको 15 से 20 दिन के बाद इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा और आप क्वेश्चन को देख करके डेविएट होना बंद कर देंगे। आप क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आपका सारा ध्यान क्वेश्चन में रहेगा, इधर उधर की बात नहीं आएगी। कभी और इसके बारे में डिटेल डिस्कशन करूंगा। आइए पहले इस क्वेश्चन को देखा जाए, क्या कह रहा है ये। ये कह रहा है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, बना हुआ है, आर है, आर इंटू सी निकालना है। तो कुल मिला के मैंने आपसे सिर्फ ये कहा कि आप सी इक्विवेलेंट निकालिए, क्योंकि R into C equivalent, R into C equivalent, R into C equivalent, R into C equivalent यही लिखा हुआ है। तो आपको मैंने हेल्प कर दिया टाइम कांस्टेंट के बारे में, वैसे लेक्चर में करने वाला हूं आप लोगों के साथ। लेकिन आज क्या करें, तो आज मैं कह रहा हूं आप केवल केवल और केवल आर को छोड़िए, सी निकालिए और देखिए इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो इसके साथ मैच कर रहा है। ओके, आशुतोष दीक्षित कहते हैं ए ऑप्शन मैच कर रहा है सर। प्रियांशी मिश्रा का भी ए ऑप्शन मैच कर रहा है। शशांक देसाई ने सी लिखा है। विनीत भी कह रहे हैं सी ऑप्शन मैच कर। अच्छा चलो देखा जाए जरा बच्चों, लेकिन ठीक है सब बढ़िया, आप ट्राई कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, और आप क्वेश्चन ट्राई कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं चाहे सही कर रहे हैं, सही भी हो रहा है बहुत लोगों का, अभी तक के क्वेश्चन काफी लोगों के सही हुए हैं, लेकिन आप ना इसको शेयर कर दीजिए ताकि और लोग भी वो फायदा उठा पाएं जो आप उठा, वो भी आपके साथ ट्राई करें, उनके भी क्वेश्चन सही हो गलत हो वो भी कुछ सीख करके जाएं। बात समझ, एक बार फटाफट से इसको लाइक करके शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड सर्कल ताकि बाकी। तो चलो आओ इस क्वेश्चन को ट्राई करते हैं, जरा देखते हैं ध्यान से क्या कह रहा है ये। Level of liquid initially D by three है, ये देखो डायग्राम में बिल्कुल क्लियर है, ये डी बाई थ्री बना हुआ है। Suppose the liquid, suppose suppose the liquid level decreases at a constant rate, constant speed time. देखो जरा, ये देखो t इक्वल टू जीरो पर ये है, t टाइम पर मैं कह रहा हूं मान लो ये आ गया, ये जो गैप है यहां से यहां, ये गैप कितना, ये गैप होगा।
के बराबर होगा। तो अब आप देख लो कि जो ऊपर वाला है पोर्शन वो इतना बड़ा हो जाएगा और नीचे वाला पोर्शन इतना। नीचे वाले पोर्शन की अगर लेंथ मैं लिखना चाहूँ तो वो हो जाएगी डी बाई थ्री माइनस, और ऊपर वाले की अगर ये लेंथ लिखना चाहूँ मैं तो ये बाई थ्री, क्या ये समझ पा रहे हैं आप? और ये दोनों Capacitors आपस में सीरीज में, ये कैपेसिटर एक्चुअली दो कैपेसिटर का series combination. At time T मैं कैपेसिटेंस लिखना चाह रहा हूं, कैपेसिटेंस आएगा epsilon naught A on T one by K one, one, चलो इसकी टी वन कर लेते हैं length two D by three plus V one upon K one मतलब कितना वन, वन क्यों एयर है, नीचे लिक्विड है, ठीक है, plus T two by K two, तो टी टू कितना D by three minus V upon K two, dielectric हुआ है बच्चा दिया है, तो आर इंटू सी इक्विवेलेंट की वैल्यू हो जाएगी दिस इंटू आर, यही हो जाएगा आपका टाइम कांस्टेंट, टाउ से मैं रिप्रेजेंट। तो दिस इज द आंसर। बच्चा इसको थोड़ा सा सॉल्व करो, देखो एक स्टेप लिखना है बस, आपको एक स्टेप लिखना है, खटाक से आंसर आएगा, तुरंत आंसर आने वाला है। आप जरा एक स्टेप लिख दीजिए, एक स्टेप लिख दीजिए और देखिए किस तरह से आंसर आपके सामने होगा। एक स्टेप लिखना है, केवल एक स्टेप लिख के देखो बेटा, फटाफट से देखो, एक स्टेप लिखना है, आंसर आ जाएगा। आंसर मैं अभी दिखा रहा हूं आपको क्या आ रहा है, आप लिख के बताइए आंसर क्या आ रहा है, जल्दी से लिखिए बच्चों, एक स्टेप लिखना है, सीधा आंसर तक पहुंच जाएंगे आप। Just next step will be the answer. तो अब ऐसा क्यों ना, देखो अजनेश कह रहे हैं सी आ रहा है, प्रियांशी कह रही ए आ रहा है, ऐसा क्यों भाई, तुम दोनों का आंसर आपस में मैच क्यों नहीं कर रहा? सही आंसर तो एक ही होगा। मेरी वॉइस थोड़ी स्लो है, अब मेरी वॉइस ठीक आ रही होगी, ओके आ रही आवाज? हेलो बच्चों, ए होगा। अब प्रियांशी मिश्रा ने अपना आंसर चेंज किया, ए पर आ गए, यही बता रही थी। अजनेश आपका सी आ रहा था, एक बार चेक करो, ठीक है ठीक है ठीक, एक बार जल्दी से बताओ क्या आंसर आ रहा है। आइए देखते हैं आंसर क्या है। इसको सॉल्व करके नेक्स्ट स्टेप जो आएगा सीधा आपका रिजल्ट आएगा। और समझ में आई? ठीक से ट्राई करना, देखना, चेक करना, ठीक है। करना यही है बेटा, और कुछ नहीं करना है, करना यही है। आंसर क्या आ रहा है मैं कोई चैलेंज नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं this is the answer, solve it and find the answer, है ना। ये ऑप्शन आ रहा है, ठीक। चलो आगे, कम टू दिस क्वेश्चन। ये क्वेश्चन बहुत आसान है और मैं आंसर लेके आया हूं, हालांकि बता दूंगा, आप जरा ट्राई करिए और देखिए क्या आंसर इसका बन रहा है। ये क्वेश्चन पढ़िए जरा ध्यान से क्या कह रहा है। इसमें एक नया टर्म यूज किया गया जिसको dielectric जो है वो इंसुलेटर होता है, और dielectric अगर इंसुलेटर है तो उसके थ्रू करंट नहीं पास, पास कर सकती। Even if the plates are at different potential, there will be electric field in the dielectric, but due to that electric field there will not. क्यों नहीं होगी? क्योंकि वो इंसुलेटर है। लेकिन ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है कि उसका Resistance अगर थोड़ा भी कम हुआ तो considerable amount of current will pass through the dielectric. तो dielectric स्लैब जो है उसके पास इंसुलेटर की प्रॉपर्टी भी है और कंडक्टर की प्रॉपर्टी भी है। कंडक्टर की प्रॉपर्टी बहुत कम होती है और इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए उसको इंसुलेटर बोल के हम काम कर रहे थे। पर ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि नहीं, थोड़ी सी कंडक्टिंग है dielectric. चलो जरा सोचो, अपना दिमाग लगाओ, मैंने तो जितना बताना था बता दिया। कह रहा है two parallel plate plates of a capacitor have equal and opposite charges Q. The dielectric which is filled between the capacitor has a dielectric constant K and resistivity rho. The initial leakage, initial leakage कर। आप जरा देख लो एक बार डायग्राम, ऐसी कैपेसिटर ये दो प्लेट्स हैं तो इसका क्या करें भाई, क्या कहना चाहिए। आगे देखो, ऐसा dielectric दिखाई दे रहा है करके बता। अगर मैंने चार्ज इसको दिया, इसको दिया मान लो charge plus Q, charge minus, लिखने का लिख दूंगा अभी, जब आपका नहीं आएगा तो मुझे, ओहो शशांक ने आंसर लिखा है by rho epsilon naught, by rho epsilon naught. मैं कह रहा हूं अगर ये ऐसा रखा हुआ है ना, दोनों प्लेट dielectric का बने रहने दो और उसी dielectric के Resistance करके इसको ऐसा बनाया जा सकता है। क्या किया ऐसा मैंने भाई, दोनों प्लेट्स के बीच में Resistance का कनेक्शन है, वही Resistance मैं यहां बना रहा हूं, आर लिखा है। What is the R? Rho L. L क्या हो जाएगा अगर ये डिस्टेंस by area resistance. Dielectric constant जो प्रॉपर्टी यहाँ पर है वो अब करंट तो ओम्स लॉ लगेगा, यहाँ पे चार्ज है प्लस क्यू, यहाँ पे चार्ज है minus. What is the potential difference across the capacitor initially? By C upon हो जाएगा epsilon naught Q by C. This is potential difference और डिवाइडेड बाई Resistance कर दोगे आ जाएगी, बाद में चार्ज बदलेगा तो करंट बदलेगा, तो सॉल्व करना है बस आ जाएगा। और आर की वैल्यू आप रखेंगे rho into D upon A, क्या रखेंगे? रो डी बाई ए। ठीक, देखो रख के हो रहा है कि नहीं हो रहा है, फटाफट से रखिए, देखिए रिजल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। एक बार ध्यान से देखिए इसमें क्या बताया मैंने, ध्यान से देखिए क्या बताया। मैं कह रहा हूँ दोनों प्लेट्स हैं, dielectric है तो dielectric प्रॉपर्टी यहाँ पर है, और ये दोनों प्लेट को ज्वाइन करने वाला एक Resistance है ना, उसको उठा के मैंने बाहर से ज्वाइन कर दिया, पर प्लेट के बीच में ही तो है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। Now you need to find the potential difference across the capacitor plates, the potential difference divide by resistance it. तो समझ में आई बात क्या? ठीक है, हाँ शशांक के भूल गया, शशांक कह रहा है के भूल गया। हाँ बेटा होता है ऐसा, कई कई बार हो जाता है, तो के को ध्यान रखना है। अगर आप देखो शशांक एक बात बता रहा हूँ, अगर आप लिख के करोगे ना, थोड़ा सा पेन चलाओगे, शशांक आप, आप ईमानदारी से अगर बताएँ, क्या आपने पेन चलाया या आपने ऐसे ऑरली इसको सॉल्व करने की कोशिश? सच बताना, सच बताना है, यहाँ झूठ बोल क्या फायदा है, बस की बात बताओ, क्या आपने पेन चलाया? अगर आप केवल इतना ही डायग्राम बना लेते ना, इतना बनाते और कम बना लेते, तो आप के नहीं भूल सकते थे। आपसे के मिस क्यों हुआ है? मिस होने का सिर्फ एक रीजन है कि आपने डायग्राम नहीं बनाया, तो ऑब्वियसली कुछ चीजें दिमाग में फ्रंट पे होती हैं, कुछ बैक ऑफ द माइंड होती हैं। जो बैक ऑफ द माइंड होती है वो कई बार हम जो बैक ऑफ द माइंड बातें हैं उसको अगर आप कॉपी पे लिख लेंगे और वो अपने आँखों से आप लगातार देखते रहेंगे तो मिस कैसे होगी? समझ में आई बात क्या? कॉपी पेन है साथ में, है तो उसका यूज भी करना है, बिल्कुल उसका यूज करना है, ठीक है। तो ये आ गया, इसको आर की वैल्यू उठा के रखो, देखो आपके सामने आंसर होगा। और आंसर इसका मैं आपको दिखा दूँ, आंसर आ रहा है Q upon K rho K epsilon naught rho, ठीक है। तो शशांक का आंसर सही है, उसने सोचा सब कुछ सही, करेक्ट करेक्ट बात सोची उसने, कोई गलती नहीं हो रही थी। लास्ट में बस यहाँ पर के उससे मिस हो गया, के में से क्यू बाई सी लिखते समय उसने सी वो वाला लिख दिया जो बिना dielectric के होता है, बस इतनी गलती की। तो ये गलती भी हमें नहीं करनी, क्योंकि इस छोटी सी गलती के भी माइनस वन मार्क्स ही मिलते हैं बच्चों। बात समझ में आ गई, क्लियर है? Let us move to the next question.
अगला सवाल थोड़ा सा बेहतर, jee advanced का है, लेकिन सवाल तो बहुत आसान। ये मल्टीपल करेक्ट टाइप क्वेश्चन है। पहले बता दूँ आपको बच्चों, ये मोर देन वन चॉइस है, मोर देन वन चॉइस क्वेश्चन है। Note it down, more than one choice question है। मोर देन वन चॉइस क्वेश्चन की सबसे खास बात क्या होती है? सबसे खास बात होती है आप हर ऑप्शन को एक बार चेक, अगर आपने हर ऑप्शन को चेक नहीं किया तो आप ये मान लो कुछ ना कुछ आपसे मिस। तो ए बी सी डी चारों ऑप्शन आपको वेरीफाई करने, एक ऑप्शन के बारे में सोच। वैसे कई more than one choice question होते हैं खुद से हिंट कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ कह रहा हूँ ए और बी ऑप्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड का रेशियो पूछ रहा है और सी ऑप्शन में चार्ज का रेशियो पूछ रहा है, डी में कैपेसिटेंस का रेशियो पूछ रहा है। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर बता रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड निकालो तो इन दोनों में से एक ऑप्शन आपको मिल सकता नहीं मिल सकता। चार्ज का इनिशियल और फाइनल चार्ज निकालो दोनों पे और उसमें ये ऑप्शन हो सकता नहीं हो सकता, और एक बार कैपेसिटेंस चेक करो सकता है। कह रहा है कौन कौन सी बातें आपको सोचनी है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड सोचनी है, चार्ज सोचना है, capacitance. Question is telling you to think about electric field, charge and capacitance. After that you will find correct result. पर ट्राई करिए, more than one choice question मैं बता रहा हूँ, आप करें किसी ऑप्शन को, हर ऑप्शन को ध्यान से देखें। बच्चों ऐसा करने से पहले एक मेरा करो, फटाफट से कर दो उन स्टूडेंट के पास में, मेरे टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम चैनल पे और जहाँ पर भी आप कनेक्टेड हैं उन सबको एक बार इन्फॉर्म करिए और बुलाइए और उनसे यही वाला क्वेश्चन सॉल्व कराया जाए, देखा जाए वो सोच पा रहे कि नहीं सोच पा रहे। आप लोग डेफिनेटली कर लेंगे, आप लोग इस क्वेश्चन को डेफिनेटली कर लेंगे। थोड़ा सा ध्यान से सोच, अगर आपने थोड़ा सा ध्यान से सोचा तो कोई चांस नहीं है कि ये क्वेश्चन आपका गलत। चलिए देखा जाए क्या होता है भाई, समय बताएगा, पाँच मिनट बता देगा आपने सही सोचा है गलत सोचा है, और अगर गलत होगा तो मैं डेफिनेटली हेल्प करूँगा, बताऊँगा कहाँ पर आप mistake. Okay, start, start to solve this question. Question को सॉल्व करना स्टार्ट करिए। बढ़िया सवाल है, jee advanced में पूछा गया, मुझे बढ़िया बोलने की जरूरत नहीं है, यहाँ लिखा हुआ है jee advanced 2050 का सवाल होगा तभी जेई। लेकिन मैं आपको बताना क्या चाहता हूँ इस सवाल के माध्यम से, वो ये कि बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट पूछा गया एडवांस में, ये खास बात है इस क्वेश्चन। ओके, आशुतोष का आंसर आया ए एंड डी, मयंक का आया बी, मयंक सिंह का बी आया, मयंक अग्रवाल कहते हैं सर बी और डी आ रहा है, ज्ञानशी मिश्रा का बी आ रहा है। एक बार और ट्राई करो बेटा, एक बार और अपनी कॉपी को ध्यान से, कोई मिस्टेक तो नहीं हो, थोड़ा सा ध्यान से देखिए, कोई मिस्टेक तो नहीं हो, कोई मिस्टेक अगर आपने की सुधारने की कोशिश, कॉपी में ध्यान से देखिए, रीचेक करिए अपने सॉल्यूशन को। कह रहा parallel plate capacitor has a dielectric slab और dielectric constant K between its plate that covers one third of the area of its plate.
as shown in the figure. The total capacitance of the capacitor is C, while that of portion with dielectric in between capacitor, capacitor is charged. The plate area covered by the dielectric gets charged Q. Rest of it. आहा, मिर्ची का तड़का A N D, Shashank Desai A N D आ रहा है, विनीत का आ रहा है बी एन डी, मयंक अग्रवाल का आ रहा है बी एन डी, आशुतोष दीक्षित का आ रहा है ए एन डी और मयंक सिंह का आ रहा है बी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ट्राई तो बहुत अच्छे से किया है बच्चा, आंसर कुछ भी आ रहा हो आपने ट्राई किया है, ये दिखाई दे रहा है मेरे को यहाँ से आपकी कॉपी, आपने बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। आरिफ, आरिफ लेट हो गए, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, यहीं से स्टार्ट करो, अभी कुछ सवाल बचे है ना, इसको ट्राई करते हैं यहीं से। आरिफ ट्राई करो इस क्वेश्चन को एक बार। विनीत कह रहे हैं सर ऑडिबल नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है बेटा, यहाँ से तो सब कुछ ठीक है मेरे को, कैसे ऑडिबल नहीं है? हेलो, बाकी लोग बताइए एक बार क्लियर करिए, क्या मेरी आवाज आ रही है आप तक? बाकी लोग एक बार बताइए क्या मेरी आवाज आ रही है? प्रियांशी मिश्रा ने फाइनली बताया बी एन डी, अब ओके। क्या कह रहे हैं? चलो देखा जाए। सबसे पहली बात कह रहा हूं कि दो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, जरा ध्यान से देखो, are two parallel plate capacitors, are parallel plate capacitors. और अगर आप कैपेसिटेंस देखोगे ऊपर वाले का, अगर आप कैपेसिटेंस वाले का dielectric कांस्टेंट दिया हुआ है कि क्या दिया हुआ है ए बाई थ्री, का एरिया हो जाएगा टू ए बाई थ्री, ठीक है। ऊपर वाले का सी क्या है और सी वन क्या है, जरा एक बार चेक करो क्या है, सी वन क्या है। The total capacitance of the capacitor is C while that of the portion with dielectric in between. अच्छा, टोटल कैपेसिटेंस सी कह रहा है और ये सी वन, मैं कह रहा हूं इसको कह रहा हूं मैं सी वन और इसको कह रहा हूं सी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जाएगा एप्सिलॉन नॉट ए ऑन और हो जाएगा epsilon naught by three parallel में है, वैल्यू क्या हो जाएगी one plus one plus C two अगर किया जाए तो एप्सिलॉन नॉट ब्रैकेट में कॉमन ले लो बाई थ्री, तो ए बाई थ्री तो यहाँ पर भी है, पर आएगा के आया ये वन है, अपॉन सी वन कर दें अगर, वैल्यू ये है और सी वन की वैल्यू ये है, सी अपॉन सी वन करोगे तो क्या आ रहा है देखो, थ्री यहाँ पर भी है, थ्री यहाँ पर, बहुत बढ़िया। तो बात तो पता लग गई कि डी ऑप्शन इज करेक्ट, बात समझ में, डी ऑप्शन क्या हो गया, डी ऑप्शन करेक्ट हो गया, ये बात तो समझ। अब जरा दूसरी बात ध्यान से, Q1 upon Q2 कह रहा है, Q1 क्या है, when the capacitor charge the plate area covered by the dielectric of the area, तो इस पे चार्ज और इस पे चार्ज की बात, तो पोटेंशियल डिफरेंस जो इसके क्रॉस है वही इसके क्रॉस है, क्यों, ऑब्वियस बात है, ये मेटेलिक प्लेट है ना, सारे पॉइंट्स इक्विपोटेंशियल होंगे, और ये भी मेटेलिक प्लेट है, इसके भी सारे पॉइंट इक्विपोटेंशियल, तो potential difference across this and across this are same. तो चार्ज की अगर मैं बात करूं तो C इंटू वी होता है, यहां पे भी चार्ज हो जाएगा C इंटू वी, तो C one upon C two will be Q one upon Q two, Q equal to C V होता है, वी बराबर है, पोटेंशियल डिफरेंस बराबर है, तो C one upon C two पे आए, तो C one by C two की वैल्यू निकाल के देखो जरा क्या आ रही है, वन अपॉन सी टू की वैल्यू, तो सी वन ये है और सी टू ये है, तो C one upon C two करोगे तो K by two option is, अब ये बच गया। अरे ये तो बहुत आसान है, यही मार्क कर दो, ये तो गलत है पक्का। क्यों गलत है, देखो जरा ध्यान से, इन दोनों प्लेट्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस और इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बराबर है, और net electric field potential difference by separation ही तो होता है, तो सेपरेशन भी तो बराबर ही है, इसका पोटेंशियल इसका पोटेंशियल बराबर है, इसका इसका बराबर है, तो पोटेंशियल डिफरेंस इसके क्रॉस इसके क्रॉस बराबर है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के हिसाब से कह रहा हूं मैं, तो potential difference by separation will be electric field, potential difference by separation will be electric field, दोनों जगह इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। और इसका मतलब है E one upon E two will definitely one, A and D.
वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत लोगों ने सही निकाल लिया था, बहुत लोगों ने सही निकाल लिया था। तो जितने भी बच्चे हैं यहाँ पर, सेशन को लाइक करके शेयर करिए अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी इस वीडियो को देख पाएं। अभी तो live class चल रही है, अगर वो बाद में देखेंगे तो भी उन्हें ये क्वेश्चंस तो दिखाई दे जाएंगे, इन क्वेश्चंस की एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी तो काफी फायदा होगा बाकी स्टूडेंट। तो बच्चों एक बार अपने फ्रेंड्स के साथ ये लिंक जरूर शेयर कर दीजिए, जिस भी टेलीग्राम ग्रुप पे आप कनेक्टेड है वहां भी डेफिनेटली, ठीक है। तो should I move to the next question? Start करते हैं अगला सवाल। और अगला क्वेश्चन ये है, ये ओलंपियाड स्टेज वन का क्वेश्चन है, लगता नहीं है ऐसा, चलो है लेकिन है, ऐसा झूठ पे नहीं लिखा है, सच बात है ये है, लगता नहीं क्यों, आसान है, हो गया, आ जाएगा, बहुत आराम से हो जाएगा। देखना चाहता हूं कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर करते हैं, कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट करते हैं। Okay, start, start solving this question. बच्चों फटाफट से इस क्वेश्चन को ट्राई करो, स्टार्ट करो सॉल्व करना। देखते हैं क्या इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो पा रहा है, क्या इस क्वेश्चन हो पा रहा है। फटाफट से ट्राई करिए इसको। Dielectric के बारे में बात है। राज पांडे कह रहे हैं बारिश हो रही है, बारिश के मौसम पढ़ाई का अपना मजा, गर्मी के अलावा हर मौसम मौसम पढ़ने की इच्छा थोड़ी सी कम होती है, जबरदस्ती हम लोग कोशिश करते हैं आकर के हाँ, तो अगर बरसात हो रही तब तो जुट जाओ पढ़ाई में भाई, चाय पकौड़ी दे देंगे आपको, चाय पियो पकौड़ी खाओ पढ़ाई करो, और क्या काम है तुम्हारा। पक्का पता है आपके घर वाले कोई काम आपको और कोई काम बेसिकली दुनिया में बचा ही नहीं करने के लिए, सारे काम ऑनलाइन हाँ मारो, लेकिन साथ में पढ़ाई करते रहो, ठीक है ना। पढ़ाई के अलावा और कोई रास्ता नहीं आगे, ठीक है। मेरी आवाज रुक रुक के आ रही, ऐसा तो नहीं मेरी आवाज तुम रुक रुक के सुन रहे हो, ऐसा तो नहीं? एक बार रिफ्रेश कर लो, कोई बात नहीं मेरे कहने से, एक बार रिफ्रेश कर लो। आरिफ ने आंसर निकाल लिया है, बी ऑप्शन कहते हैं, आरिफ कहते हैं बी, प्रियांशी मिश्रा। कई लोग कह रहे हैं तो हो सकता है भाई आवाज में प्रॉब्लम हो।
चलो फटाफट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व करो और ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए, बाद में ट्राई करिएगा। कोई एक और इंपॉर्टेंट बात है सेशन खत्म करने से पहले वो चीज मैं आपको डेफिनेटली बता देना चाहता हूं। आप इस क्वेश्चन को देख लीजिए, क्या है क्वेश्चन, आसान है, आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं। देखो यहां पर इसका इसका सीरीज कॉम्बिनेशन है, यहां पर इसका इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन, कुछ नहीं है इस सवाल में, बहुत आसान है। आंसर मैं एक बार बता देता हूं क्योंकि आप लोगों ने ट्राई भी कर लिया है, कई लोगों ने निकाला है बेटा। आंसर है इसका सी। आंसर क्या है इसका? आंसर सी है। अब सही हो गया प्रियांशी का, आंसर है इसका सी। समझ में आ गया बच्चों, बहुत बढ़िया। चलो एक और क्वेश्चन है, मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूं ये क्वेश्चन। आप जब भी क्वेश्चन को ट्राई करना चाहें यूट्यूब पे आकर के इस वीडियो को देखें और इस पर्टिकुलर टाइम देख लीजिए कितने बजे है ना, और इस लोकेशन कितने मिनट्स के बाद है ये, इसको देख लीजिए और इसको ट्राई करिए। ट्राई करेंगे हो जाएगा, बहुत आसान सवाल है। आप लोगों ने इतने सारे अच्छे अच्छे सवाल कर दिए तो इसमें क्या मुश्किल है। एक छोटा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं थोड़ा सा आप लोगों को एक्सप्लेन करना चाह रहा था, इसलिए मैं इस आगे बढ़ा। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा बेटा क्या है। देखो जब भी इंसुलेटर के किसी मॉलिक्यूल की बात होती है तो प्लस माइनस ऐसा रिप्रेजेंट किया जाता है, क्योंकि positive charge और negative charge are bounded together. और जब हम कंडक्टर की बात करते हैं तो कंडक्टर में positive charge और negative charge को ऐसा दिखाया जाता है क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से डिजॉइंट हैं, फ्री हैं, है ना। यहां पर ये इलेक्ट्रॉन कंडक्टर का एटम मॉलिक्यूल है ये, तो positive charge और negative charge एक दूसरे से बाउंड नहीं है। negative charge कौन सा? आउटर मोस्ट ऑर्बिट का इलेक्ट्रॉन जो मूव करके एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है, उसकी बात हो रही। लेकिन जब हम इंसुलेटर की बात करते हैं ना तो दोनों को बाउंडेड दिखाते हैं। बात समझ में? ध्यान से देखो, अगर मैं यहां पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दूं इस डायरेक्शन, अगर एक इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में लगा दी जाए तो होता क्या है, जरा ध्यान, होता यह है कि इस positive charge पे इलेक्ट्रिक डायरेक्शन में फोर्स लगेगा और negative charge पे इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ये मॉलिक्यूल रोटेट करेगा और रोटेट करेगा और अलाइन हो जाएगा फाइनली कैसा, और ये अलाइन हो जाएगा, देखो पॉजिटिव पे इधर लग रहा है और ये ऐसा अलाइन हो। इस प्रोसेस को ही पोलराइजेशन बोलते हैं। तो अगर मैं कोई इंसुलेटिंग मटेरियल लेता हूं जिसके अंदर जो सब्सटेंस है वो पोलर है और एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अगर लगा देता हूं इस डायरेक्शन में, तो अगर मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी, छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको देना चाहता हूं, तो यहां पे मॉलिक्यूल्स का अरेंजमेंट कुछ ऐसा हो जाता है, यहां प्लस माइनस प्लस माइनस, यहां पर भी प्लस माइनस प्लस और नीचे तक ऐसा, ठीक है। अब देखो क्या सोचा गया, क्या सोचा गया, सोचा ये गया कि अगर मैं इसको और इसको इस पोर्शन की बात करूं तो ये लगभग ओवरलैप हो रहा है, तो इसको न्यूट्रल मान सकते हैं। ऐसे ही देखो ये भी ओवरलैप हो रहा है, इसको भी न्यूट्रल मान सकते हैं। तो एक इस जगह एक negative charge और इस जगह एक positive charge हमको दिखाई दे रहा है। जो बात मैं आपको बताना चाहता हूं वो समराइज कर रहा हूं यहां पर, जरा ध्यान से देखिएगा। मैं आपको ये कह रहा हूं कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की ये दोनों मेटेलिक प्लेट्स हैं और यहां पर एक dielectric रखा हुआ है। अगर ये प्लस क्यू चार्ज इसको दिया गया, माइनस क्यू चार्ज इसको दिया गया, और यहां देखा जाए तो यहां पर negative charge ऐसा दिखाई देगा और यहां देखा जाए तो positive charge ऐसा, और इसके अंदर का पूरा मटेरियल न्यूट्रल माना जाए। लेकिन इस कैपेसिटर पे जो चार्ज की बात आएगी तो प्लस की, जो चार्ज मेटेलिक प्लेट पे वही चार्ज ऑफ द कैपेसिटर है, dielectric की सरफेस पर जो चार्ज है उसको चार्ज ऑन द कैपेसिटर कभी नहीं बोलते हैं। यहां पे जो चार्ज आएगा माइनस क्यू डैश है मान लो, और ये चार्ज प्लस क्यू डैश है। डेफिनेटली आपने ये डिराइव किया होगा तो क्यू डैश की वैल्यू है वो Q into one minus one by K के बराबर आती है। ये बहुत बेसिक बात है और ये बात बच्चों आपको ध्यान रखना, ठीक है बच्चों, ओके। तो dielectric के बारे में इतना ही। जो नेक्स्ट क्लास में लूंगा वो भी कैपेसिटर पर बेस्ड होगी। अब class will be on Monday और टाइम यही होगा दो से तीन, और उस क्लास में मैं dielectric नहीं आरसी सर्किट के बहुत बढ़िया सवाल लेकर के आऊंगा जो मेंस और एडवांस दोनों को टारगेट करते हुए होंगे। दो से तीन मैं क्लास लूंगा, ठीक है ना, कब? मंडे को, ठीक है बच्चों। तो एक बार सेशन को लाइक करके शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड सर्किल में, और उसके बाद हम लोग अभी तक का पूरा रिवीजन, आज सैटरडे है, आज और कल का आपके पास टाइम है संडे, संडे तक में आप कैपेसिटर की सारी प्रॉब्लम्स अटेम्प्ट कर लीजिए, सारी प्रॉब्लम अटेम्प्ट कर एच सी वर्मा से। और अगर आपको स्पेशल असाइनमेंट चाहिए तो वो असाइनमेंट भी आपको मिल जाएगा, है ना। जेई एडवांस पीआरएस नाम से मेरा एक टेलीग्राम चैनल है, डेफिनेटली आप लोग तो कनेक्ट हैं वहां पर, वहां पर मैं एक असाइनमेंट कैपेसिटर का भेज सकता हूं जिसको आप लोग ट्राई करते रहें बहुत अच्छे से, और उसके बाद जो भी आपकी दिक्कतें हों वो मुझे बताएं टेलीग्राम पे कनेक्ट होकर के, मैं आपको, है ना, उसका सोल्यूशन आपकी प्रॉब्लम। बच्चों आज की क्लास यहाँ पर खत्म होती है। गुड लक। आज और कल के दिन को बहुत सही यूज करना है, और ऐसे ही हर दिन को अगर आप सही से यूज करते रहे और रेगुलर आपकी थोड़ी थोड़ी प्रोग्रेस होती रही तो at the at the end of the day जब आप iit का एग्जाम लिखने पहुंचेंगे आपकी ऐसे परफेक्ट हो चुकी और आपकी रैंक सिक्योर हो चुकी। ठीक है बच्चों, good luck, okay, thank you and bye bye.